दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच 5 मैचों की टेस्ट श्रृंखला का चौथा मुकाबला आज 2 सितंबर से शुरू हो चुका है। इस मुकाबले की दोनों ही टीमों के खिलाड़ी काफी ज्यादा उत्सुक नजर आ रहे हैं और इस उत्सुकता के चलते इस मुकाबले की शुरुआत भी बड़ी शानदार रही। तो चलिए बताते हैं आपको चौथे टेस्ट मुकाबले के पहले दिन के पहले सेशन की हाईलाइट के बारे में। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, रोहित शर्मा और विराट कोहली में से कौन बेहतरीन बल्लेबाज है? नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच 5 मैचों की टेस्ट श्रृंखला में अब तक 3 मुकाबले खेले जा चुके हैं। दोनों ही टीमों ने एक एक मुकाबला जीतकर श्रृंखला में बराबरी कर रखी है। लेकिन अब यह चौथा मुकाबला भारतीय टीम और इंग्लैंड की टीम के लिए काफी ज्यादा अहम है, क्योंकि अगर इन दोनों में से कोई भी टीम ये मुकाबला जीतती है तो ये श्रृंखला में 2-1 से बढ़त बना लेगी। जैसा कि हम सब जानते हैं, भारतीय टीम का प्रदर्शन तीसरे टेस्ट मुकाबले में बड़ा ही शर्मनाक रहा था और भारतीय टीम को इंग्लैंड के हाथों बड़े ही निराशाजनक हार का स्वाद चखना पड़ा था, जिसके बाद भारतीय टीम के खिलाड़ियों की जमकर आलोचना की जा रही थी। इसलिए अब भारतीय टीम के खिलाड़ी चौथे टेस्ट मुकाबले में एक जबरदस्त वापसी करने के लिए पूरी तरीके से तैयार होंगे, क्योंकि कुछ इसी अंदाज से भारतीय टीम के खिलाड़ी अपना खेल खेलते हैं। दोस्तों, बता दें चौथे टेस्ट मुकाबले में एक बार फिर विराट कोहली टॉस हार गए और मेजबान टीम ने उन्हें पहले बल्लेबाजी करने का आमंत्रण दिया। बता दें, जब भारतीय टीम के दो जबरदस्त सलामी बल्लेबाज मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए उतरे तो आज उनके तेवर कुछ बदले बदले नजर आ रहे थे। रोहित शर्मा और केएल राहुल आज जिस लय में नजर आ रहे थे उसे देखकर तो ऐसा लग रहा था कि आज ये दोनों इंग्लैंड के गेंदबाजों पर जमकर टूटेंगे। आज जेम्स एंडरसन और बाकी सभी इंग्लैंड के गेंदबाजों की जमकर धुलाई करेंगे। बता दें, केएल राहुल इतनी आक्रामक रूप से बल्लेबाजी कर रहे थे कि उन्होंने तीसरे ओवर में जेम्स एंडरसन को लगातार 2 चौके लगाते हुए जबरदस्त चौके के बाद ये साफ तौर पर जाहिर कर दिया कि आज ये दोनों बल्लेबाज आक्रामक रूप से बल्लेबाजी करने के लिए उतरे हैं। जहां शुरुआत में केएल राहुल आक्रामक रूप से बल्लेबाजी कर रहे थे, वहीं दूसरी ओर रोहित शर्मा काफी सूझबूझ और समझदारी से बल्लेबाजी कर रहे थे। वो बस एक बार ही गेंद पर अपनी नजरें जमाना चाह रहे थे। दोस्तों, जैसे ही रोहित शर्मा ने गेंद पर अपनी नजरें जमा ली, फिर उनका कहर गेंदबाजों पर जमकर टूटा। उन्होंने एक के बाद एक जबरदस्त शॉट खेलकर सभी भारतीय प्रशंसकों के साथ साथ कई क्रिकेट जगत के एक्सपर्ट्स का भी दिल जीत लिया। आज ये दोनों जिस तरीके की बल्लेबाजी कर रहे थे उसे देखकर तो ऐसा लग रहा था कि पहले सेशन के अंत तक भारतीय टीम बिना कोई विकेट गंवाए स्कोर 70 के पार ले जाएगी। बता दें, अभी रोहित शर्मा 25 रनों से अधिक बना चुके हैं और केएल राहुल 30 रन से भी अधिक, और भारतीय टीम का स्कोर 50 रन है बिना किसी नुकसान के। लेकिन दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, क्या आज केएल राहुल जबरदस्त बल्लेबाजी करके एक बड़ी पारी खेल सकेंगे या नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।